HP के most value for money laptops की बात करें तो मुझे लगते हैं pavilion ई एस सीरीज के laptop से, like two zero two four A U, two zero one eight A U, one zero four seven A U. इन सारे laptops के मैंने डेडिकेटेड रिव्यू चैनल पे अपलोड कर रखे हैं, आप जाके देख सकते हो। इसी सीरीज का आज एक बेस्ट वैल्यू laptop लेके आया हूं। ये है HP Pavilion 15 E H double one four seven A U, Ryzen seven fifty seven hundred U processor और 16 जी बी रैम के साथ आने वाले इस laptop के करते हैं सारे टेस्ट और देखते हैं परफॉर्मेंस। तो ये है laptop का बॉक्स और जैसा कि आप देख सकते हो इस laptop में आपको Microsoft Office Home and Student 2021 life time activation मिल जाता है। तो एक्साइटमेंट को कंटिन्यू करते हुए फटाफट बॉक्स को करते हैं ओपन। तो सबसे पहले बॉक्स में मिल जाता है अपने को laptop, एक मिल जाती है प्रीमियम क्वालिटी की पावर कॉर्ड और वही 65 वोट का पावर एडाप्टर है। अब देखो hp का laptop है, सब कुछ इंप्रूवमेंट हो सकता है लेकिन एडाप्टर कभी नहीं होगा। और फाइनली अपना laptop है, इस बार यूजर मैनुअल दिखाई नहीं दे रहा है, इसके पीछे रह गया था Friends.
ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं नहीं, ओके, ओके, ओके।
तड़प नहीं, तड़प नहीं।
सबसे पहले इस laptop के specs देख लेते हैं क्या क्या दिए हुए हैं। तो इसमें मिलता है AMD Ryzen 7 5700U processor है। इसकी मैक्सिमम क्लॉक स्पीड 4.3 गीगाहर्ट्ज़ तक जा सकती है। 8 कोर 16 थ्रेड और 8 एम बी की कैश मेमोरी दी हुई है। यहाँ मैं आपको बता दूं Friends, you series का प्रोसेसर है तो पावर कंज्यूम कम करेगा। 16 जीबी की D D R four thirty two hundred megahertz की ड्यूअल चैनल में रैम देखने को मिल जाती है। और मैं आपको हर वीडियो में बोलता ही रहता हूँ कि सिंगल चैनल रैम के कंपेरिजन में ड्यूअल चैनल रैम की परफॉर्मेंस काफी अच्छी मिलती है। सैमसंग की रैम लगी हुई है और आप मैक्सिमम इस laptop में थर्टी टू जीबी तक रैम को अपग्रेड कर सकते हो। और इस laptop में काफी अच्छा खासा स्टोरेज भी देखने को मिल जाता है। काफी सारे व्यूअर्स कमेंट्स करते रहते हैं कि फाइव वन टू जीबी ही laptop में क्यों आती है, एक्सपेंसिव laptop में one T B S S D लगी हुई होती है, लेकिन इस laptop में आपको वन टी बी की P C I N V M E gen three S S D देखने को मिल जाती है, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आपके सामने आई रही है। और वैसे मैं आपको बता दूं वन टी बी स्टोरेज काफी सफिशियंट रहता है। कनेक्टिविटी की बात करें तो वाईफाई 5 और ब्लूटूथ 5 दिया हुआ है और इसमें इंटीग्रेटेड AMD Radeon के ग्राफिक्स मिल जाते हैं। इस laptop के फिजिकल ओवरव्यू की बात करूं तो डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी आपको सिमिलर ही देखने को मिलेगी। अब hp Pavilion सीरीज का है तो उम्मीद भी यही कर सकते हैं। वैसे बिल्ड में आपको बता दूं काफी अच्छी मिल जाती है pavilion सीरीज में। सेंटर में ये hp का लोगो दिया हुआ है और इस laptop का वेट है 1.7 केजी। अब देखो 15.6 इंच का laptop है तो इतना वेट तो मिलेगा। टॉप कवर और पाम रेस्ट में आपको एल्यूमिनियम बिल्ड देखने को मिल जाती है। बाकी बॉटम में प्रीमियम क्वालिटी की हार्ड प्लास्टिक यूज की गई है। और जैसे मैं टॉप पे प्रेस कर रहा हूं तो मेरे को फ्लैक्स भी कमी देखने को मिल रहा है। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी मिल जाती है pavilion सीरीज के laptop में। यहाँ Friends मैं आपको बता दूं प्रीमियम सीरीज का laptop है, लेकिन टॉप लिड को आप सिंगल हैंड से ओपन नहीं कर पाओगे, जैसा कि आप देख पा रहे हो। हिंज मुझे इस laptop के काफी स्टेबल लगे, जैसा कि आप देख पा रहे हो। और मैक्सिमम टॉप लिड को आप 130 डिग्री तक रोटेट कर सकते हो। 3 साइड नैरो बेजल्स दिए हुए हैं।
और स्क्रीन बबल आपको इतना देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी कम लग रहा है। सामने की तरफ भी hp की ब्रांडिंग की गई है और आगे की तरफ भी एयर एग्जॉस्ट देखने को मिल जाते हैं। इस laptop की अगर मैं कीबोर्ड की बात करूं तो फुल साइज का नेचुरल सिल्वर बैकलिट कीबोर्ड दिया हुआ है। टू लेवल की बैकलिट देखने को मिल जाती है और की ट्रेवल का स्पेस वो भी मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। और जैसे मैं कीबोर्ड पे प्रेस कर रहा हूं तो मेरे को फ्लैक्स भी काफ़ी कम देखने को मिल रहा है। यहाँ मैं आपको बता दूं रिसेंटली में जो भी लैपटॉप्स लॉन्च हो रहे हैं उनमें सॉफ्ट ग्रे कीबोर्ड देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ क्या है पुरानी सीरीज का प्रोसेसर लगा हुआ है इस laptop में, तो इसी वजह से पुराने डिजाइन में ही laptop लॉन्च कर दिया है। इस laptop की अगर मैं ट्रैक पैड की बात करूं तो नॉर्मल साइज का ट्रैक पैड दिया हुआ है, hp इमेज पैड है जो विंडोज 11 के सारे ही जेस्चर को सपोर्ट करता है। वैसे ओवरऑल ट्रैक पैड काफी अच्छा है और इस laptop के पाम रेस्ट पे प्रोसेसर, ग्राफिक्स और बी एंड ओ की ब्रांडिंग मिल जाती है और साथ ही सिक्योरिटी के लिए आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। बॉटम में रबर ग्रिप्स दी हुई है और काफी सारा एयर इंटेक देखने को मिल जाता है और यहाँ विंडोज का लोगो भी दिया हुआ है। इस laptop में विंडोज 11 प्री इंस्टॉल लाइफ टाइम के लिए आपको मिल जाएगी और साथ ही बॉटम में टू टू आठ के स्टीरियो स्पीकर दिए हुए हैं और ऑडियो प्रोवाइड करवाया है बैंग एंड ओलुफ्सन ने। यहाँ Friends मैं आपको बता दूं मैंने तकरीबन hp pavilion सीरीज के 50 laptop से अबव रिव्यूज किए हैं और उन सारे लैपटॉप्स में मुझे ऑडियो की क्वालिटी काफी बेस्ट सुनने को मिली। और यहाँ पीछे की तरफ pavilion की ब्रांडिंग की गई है, टू रबर ग्रिप्स दी हुई है और ये laptop नेचुरल सिल्वर कलर में है। इस laptop में काफी सारे एसेसरीज पोर्ट्स दिए हुए हैं, तो राइट साइड में पावर जैक मिल जाता है, वन यूएसबी 3.2 टाइप ए और एक सिक्योरिटी स्लॉट मिल जाता है। वहीं लेफ्ट साइड में HDMI 2.0 पोर्ट दिया हुआ है, one USB 3.2 type A, one USB 3.2 type C port दिया हुआ है जो पावर डिलीवरी डिस्प्ले आउटपुट है और ये port HP sleep and charge को भी सपोर्ट करता है। और साथ ही micro SD card reader slot मिल जाता है। वैसे मेरा ओपिनियन ये है अगर SD card reader slot रहता तो ज्यादा बेटर रहता कंटेंट क्रिएटर्स के लिए। और लास्ट में 3.5 mm ऑडियो जैक। इस laptop में मैंने कुछ मल्टीपल बेंचमार्क स्कोर टेस्ट किए हैं, तो सबसे पहले सिने बेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर्स आपके सामने हैं। ये हैं गीक बेंच 6 के सीपीयू और जीपीयू के स्कोर्स है। मैंने इसमें थ्री डी मार्क टाइम स्पाई को भी रन कराया था, तो स्कोर्स आप देख सकते हो सीपीयू और जीपीयू के। और ये हैं क्रॉस मार्क के स्कोर और इन स्कोर की मदद से आप कंपेयर कर सकते हो अदर लैपटॉप से, जिस laptop के स्कोर्स ज्यादा उस laptop की ज्यादा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। और लास्ट में मैंने पीसी मार्क 10 को रन कराया था, स्कोर्स आप देख सकते हो 5151 देखने को मिल रहे हैं जो कि काफी अच्छे हैं। और मैं अब उसी सेम फुटेज के साथ वीडियो रेंडर करने जा रहा हूं जो मैं हर laptop में टेस्ट कर रहा हूं। तो इस laptop ने टाइम लगाया है 1 मिनट 25 सेकंड है। और जब मैंने इसमें वीडियो एनकोड किया फोर के टू टेन एटी पी, एक मिनट की वीडियो फुटेज थी, तो इस laptop ने टाइम लगाया है ओनली 53 सेकंड का। और जब मैंने laptop को बूट कराया तो ओनली 14 सेकंड में laptop बूट हो गया था। तो देखो यहाँ मैं आपको बता दूं ओवरऑल परफॉर्मेंस काफी अच्छी मिल रही है जिस बजट में ये laptop आ रहा है। देखो ओवरऑल इस laptop के specs और बिल्ड क्वालिटी ने मुझे काफी इंप्रेस किया है और उसी के साथ काफी अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले भी मिल जाती है। 15.6 इंच की full H D I P S anti glare display दी हुई है। और मैं आपको हर वीडियो में बोलता रहता हूं कि आईपीएस डिस्प्ले में काफी नेचुरल कलर देखने को मिल जाएंगे। 250 निट्स की ब्राइटनेस दी हुई है और साथ ही 45% N T S C colour gamut है।
ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अगर आप अधिकतर वीडियो वगैरह देखते हो तो आपको काफ़ी नेचुरल कलर देखने को मिल जाएंगे। इस laptop में आप कलर एक्यूरेसी वाले काम नहीं कर पाओगे क्योंकि उसके लिए कम से कम 100% एस आर जी बी चाहिए। ओवरऑल देखो डिस्प्ले वैसे काफ़ी अच्छी है, थ्री साइड नैरो बेजल्स दिए हुए हैं और साथ ही 60 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिल जाती है। इस laptop की अगर मैं बैटरी बैकअप की बात करूँ तो three cell forty one watt hour की बैटरी लगी हुई है। स्क्रीन ब्राइटनेस को मैंने रखा था 60%, बैकलिट कीबोर्ड ऑफ था, मूवी वगैरह देखी, इंटरनेट ब्राउजिंग वगैरह की और कुछ बेसिक से टास्क किए, तो मुझे आराम से 4 घंटे के आसपास बैटरी बैकअप मिल गया था। और मैंने इस laptop में काफ़ी सारे टैब पे टैब ओपन करके देखे, इंटरनेट ब्राउजिंग करके देखी, टेन एटी पी की एडिटिंग भी करके देखी। ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है, कहीं भी ये laptop लैग नहीं कर रहा है। और मैंने लॉन्ग टाइम तक गेमिंग भी की। गेमिंग से याद आया, गेमिंग के बारे में तो मैंने आपको बताया नहीं, तो सबसे पहले मैं प्ले करने जा रहा हूँ G T A 5। Game settings की बात करें तो मैंने इस गेम को फुल एच डी मीडियम सेटिंग्स पे प्ले किया है क्योंकि इंटीग्रेटेड जी पी यू ही देखने को मिल रहा है और सी पी यू और जी पी यू 70 डिग्री तक यूज आ रहा है और रैम अप्रोक्स सेवन जी बी के आसपास है। और जैसा कि आप देख पा रहे हो 50 एफ पी एस की फ्रेम रेट मिल रही है। गेम यहाँ काफ़ी स्मूथ चल रहा है। और यहाँ मैं आपको बता दूं इंटीग्रेटेड जी पी यू के साथ 50 एफ पी एस की फ्रेम रेट मिलना काफ़ी अच्छी बात है। नेक्स्ट गेम मैं प्ले करने जा रहा हूँ स्नाइपर इलाइट 4। और यहाँ मैं आपको बता दूं ये वाला गेम काफी ग्राफिक ओरिएंटेड गेम है और इसी वजह से मैंने इसे एच डी मीडियम सेटिंग्स पे प्ले किया है। सीपीयू और जीपीयू 60 डिग्री के आसपास यूज आ रहा है, रैम अप्रोक्स एट जीबी के आसपास यूज आ रही है और बाकी के स्टेट्स आप स्क्रीन पे देख सकते हो। और जैसा कि आप देख पा रहे हो 50 एफ पी एस की फ्रेम रेट मिल रही है। और लास्ट में एक और गेम टेस्ट कर लेते हैं, Tom Clancy Ghost Recon Wildlands. तो गेम सेटिंग्स की बात करें तो मैंने इस गेम को फुल एच डी लो सेटिंग्स पे प्ले किया है और ये भी काफी ग्राफिक ओरिएंटेड गेम है। सीपीयू और जीपीयू 60 डिग्री के आसपास यूज आ रहा है, रैम अप्रॉक्स नाइन जीबी के आसपास यूज आ रही है और जैसा कि आप देख पा रहे हो 30 एफ पी एस की फ्रेम रेट मिल रही है। देखो यहाँ मैं आपको बता दूं ग्राफिक ओरिएंटेड laptop नहीं है, लेकिन फिर भी आप फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ आप इस laptop पे गेमिंग कर सकते हो। इस laptop में आप day to day task, multitasking, tele work, office work, share market work और टेन एटी पी की एडिटिंग भी आप आसानी से कर पाओगे। इस laptop पे आप कोडिंग भी कर सकते हो क्योंकि Ryzen 7 प्रोसेसर लगा हुआ है। देखो Friends यहाँ मैं आपको बता दूं सारे आप टास्क आसानी से कर पाओगे और जैसा कि अभी मैंने आपको गेमिंग टेस्ट कराई, फुल एच डी मीडियम सेटिंग्स पे आप गेम भी प्ले कर सकते हो। इस laptop की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो ये जब लिस्टेड हुआ था उस टाइम 60,000 के बजट में आ रहा था और करंट डेट जिस डेट में मैं ये वीडियो बना रहा हूं ये शायद 56,000 के आसपास आ रहा है और किसी ऑफर सेल में आप इसे परचेज करोगे तो 55,000 के अंडर में ये laptop आपको मिल जाएगा। तो इस बजट में और इतने सारे अच्छे specs के साथ ये laptop आ रहा है तो बिना किसी डाउट आप इस laptop के लिए जा सकते हो। बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और कई यूजर्स ऐसे भी हैं जिनको हाई स्टोरेज चाहिए, HP Pavilion सीरीज का ही laptop चाहिए, लेकिन बजट है 50,000 के अंडर में। तो मैं आपको बता दूं अभी मैंने रिसेंटली में Ryzen 5 5500U के साथ एक laptop का रिव्यू किया था। सेम स्पेक्स है, वहाँ Ryzen 5 है और यहाँ इसमें Ryzen 7 है। तो यही था hp Pavilion का ओवरऑल रिव्यू। आई होप आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस laptop के रिगार्डिंग आपका कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करके बताना। Thanks for watching, have a nice day. जय हिंद, वंदे मातरम।